तो कक्षा 9 के mp board के सभी विद्यार्थियों, लो जी आ गया आपका एकदम ओरिजिनल असली वाला प्रश्न पत्र है। यदि यहाँ प्रश्न पत्र नहीं आना तो दूसरी बार वीडियो ही नहीं डालूंगा यूट्यूब पर, ठीक है। 100% श्योर पक्का गारंटी के साथ यहाँ पेपर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। यही प्रश्न पत्र आपको, ठीक है, सुबह, ठीक है, mp board में देखने को मिला है ना कि 2 बजे आपका पेपर होने जा रहा है और बाकी तो 9 बजे पेपर है फिर, ठीक है। द्रव धातु का नाम क्या है? पारा है, ठीक है। जी का सर्वाधिक मान कहाँ होता है? ध्रुवों पर। शुष्क बर्फ क्या है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन का परमाणु द्रव्यमान होता है कितना है? 12। परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। शक्ति का एसआई मात्रक, शक्ति का एसआई मात्रक हो गया वाट। न्यूक्लियॉन कहलाते हैं, देखिए न्यूक्लियॉन कहते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों को। किसी पिंड का विस्थापन शून्य हो तो बल द्वारा पिंड पर किया गया कार्य कितना होगा? वो शून्य होगा। तो यहां से देख लीजिए ये, ठीक है, बढ़िया से आप तो कंप्लीट करिएगा। ये यहां पर देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, ए सॉरी मतलब सही विकल्प वाला 3 है। यहां से देखिए बढ़िया से मेहनत करिएगा। ये लाइसोसोम को रिक्त स्थान वाली थैली कहते हैं, आत्मघाती वाली थैली कहते हैं। परमाणु के जो नाभिक में उदासीन कण क्या है? न्यूट्रॉन है, ठीक है। चलिए इसके बाद में पादप जो कोशिका में हरित लवक पाया जाता है। धातुएं विद्युत और ऊष्मा की कैसी होती है? सुचालक होती है। निलंबन कणों का जो व्यास होता है वो 10 की घात माइनस पाँच मीटर होता है। वाष्पीकरण से ठंडक उत्पन्न होती है। 25 डिग्री सेल्सियस यानी 25 डिग्री सेल्सियस पर जल की जो भौतिक अवस्था वो कितनी हो जाती है? द्रव हो जाती है। ये हमारे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे बढ़िया से भरेंगे, ठीक है, मेहनत करिएगा, यही प्रश्न आपके आने वाले हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए ये क्वेश्चन नंबर आपका 3 है। सही जोड़ी की यदि बात कर लूँ तो यहाँ पर देखिए कार्य करने की जो क्षमता है वो आपकी हो गई है, कार्य करने की क्षमता ऊर्जा। दूरी का मापक यंत्र ओडोमीटर, 1 जूल 1 न्यूटन इंटू मीटर। संयोजी ऊतक कहा जाएगा यहाँ पर देखिए रक्त। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। संवेग का एसआई मात्रक तो ये हो गया किलोग्राम मीटर बटा से सेकेंड होता है, तो सेकेंड को ऊपर लाएंगे तो इनवर्स में चले जाएगा ना, माइनस का हो जाएगा। आयन जो है वो क्लोरीन यहाँ पर ऋणायन हो गया। केंद्र का आपका अंत में आ गया जीवाणु। यही स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, यही हमारे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के आएगा, तो यहाँ से बढ़िया से वो भी कर, कवर कर लेंगे। हो गया। अब है एक वाक्य में उत्तर, ठीक है। आयोडीन जो है एल्कोहल को के विलयन को क्या कहते हैं? टिंचर आयोडीन कहते हैं। बल का एसआई मात्रक क्या है? न्यूटन है। एक ऐसी धातु का नाम बताइए जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है, पारा। संवेग का एसआई मात्रक हो गया किलोग्राम मीटर सेकेंड इनवर्स। तंत्रिका ऊतक का नाम है न्यूरॉन। हृदय की पेशी झिल्ली किस प्रकार की होती है? अनैच्छिक। कृषि के उत्पादन में अपार वृद्धि हुई और इस अपार वृद्धि को किस क्या कहते हैं? हरित क्रांति कहते हैं। तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर 4 हमारा। क्वेश्चन नंबर 5 से देखिए, ये इसका अथवा है। लोहे पर जंग लग में कौन से परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन है, लोहे पर जंग लगना, जल पर से, जल से वाष्प बनना। विलयन की सांद्रता बताने वाली कोई दो विधियाँ बतानी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए उपधातु क्या है, किसी एक उपधातु का नाम बताना है, ठीक है। आप किस प्रकार पुष्टि करेंगे कि दिया हुआ रंगहीन द्रव शुद्ध जल है। रदरफोर्ड के सारे क्वेश्चनों का पूरा सॉल्यूशन बहुत ही जल्दी देने वाला हूँ, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा, बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। तीन कक्षाओं वाले बोर के परमाणु मॉडल का चित्र बनाना है, ठीक है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन के कार्यों का उल्लेख करिए, ठीक है। रेखित और रेखित पेशी का नामांकित चित्र बनाना है। प्रो का शिरस्थ विभज्य तक कहाँ पाया जाता है। चलिए इसके बाद में अदिश राशियों को परिभाषित करना है, ठीक है। त्वरण की परिभाषा देनी है, एसआई पद्धति मात्रक है। न्यूटन के गति का विषयक का प्रथम नियम लिखना है। घर्षण बढ़ाने के कोई दो उपाय, ठीक है। संवेग से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक। संतुलित बल किसे कहते हैं, किसी वस्तु के घनत्व से क्या तात्पर्य है, इसका एसआई मात्रक बताना है। आर्किमिडीज का सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, क्या कारण है कि कार के पानी में तैरता है जबकि कील डूब जाती है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह है, लाइसोसोम के कार्य आपको बताने हैं, गोल्जी काय के कार्य बताने, कार्य क्या है इसके प्रकार। प्लस दो सौ तिहत्तर ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर दिया गया है देखिए 300 केल्विन, तो यहाँ पर देखिए 300 केल्विन है तो 300 यहाँ पर मान रख दिया। सेल्सियस में बदलना है तो सेल्सियस लिख दीजिए, प्लस दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर तीन सौ में से घट जाएगा सत्ताईस डिग्री सेल्सियस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेल्सियस कितना बना है सत्ताईस डिग्री। उसी तरह इसी के दूसरे में है पाँच सौ तिहत्तर, इसमें वही फॉर्मूला आपका सेम फॉर्मूला, जिस फॉर्मूला एक ही बार लिखना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पाँच सौ तिहत्तर लिख दिया प्लस दो सौ तिहत्तर जो सब फॉर्मूला में है ही सही, ठीक है। दो सौ तिहत्तर घट जाएगा और मिलकर बन जाएगा तीन सौ डिग्री, ठीक है, सेल्सियस में। चलिए अब इसके अथवा में जो दिया गया है वो ध्यान से समझिए। निम्नलिखित तापमानों को केल्विन इकाई में परिवर्तित करना है। अब सेल्सियस में दिया हुआ है, केल्विन में बदलना है, तो ठीक है। उससे पहले आप क्या करिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए क्वेश्चन नंबर पांच का बढ़िया से यहां से, ठीक है। अच्छे से नोट्स बनाते चलिए, यही आपके वार्षिक पेपर में आने वाले हैं, ठीक है। चलिए यहां पर, और इसका जो अथवा का क्वेश्चन है वो अथवा क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। यहां पर अथवा का क्वेश्चन है, निम्नलिखित तापमानों को केल्विन इकाई में परिवर्तित करना है। 100 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है, और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है। तो फॉर्मूला वही है हमारा, केल्विन पर तापमान प्लस सेल्सियस पर तापमान प्लस दो सौ तिहत्तर, फॉर्मूला चारों में एक समान लग रहा है, ठीक है। तो, तो यहाँ पर सेल्सियस में दिया हुआ है सौ, सौ प्लस दो सौ तिहत्तर और तीन सौ तिहत्तर केल्विन आ गया, ठीक है। इसी तरह ज़ीरो डिग्री केल्विन पर तापमान है, सेल्सियस दिया गया तो केल्विन पर तापमान सूत्र लगा दीजिएगा, यहाँ पर आप सेल्सियस जीरो लिख दीजिएगा और केल्विन आ जाएगा दो सौ तिहत्तर, ठीक है। अब ये तो कुछ सवाल टाइप क्वेश्चन थे, अब आपके हैं प्रश्न है। देखिए अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन है? ध्यान दीजिएगा। अब इन दो उदाहरण दिए गए, लोहे पर जंग लगना और बर्फ का जल से बर्फ बनना। इसका मतलब क्या है, ध्यान समझिए। देखिए रासायनिक परिवर्तन उस परिवर्तन को कहेंगे जिसमें नए गुणधर्म के साथ नया पदार्थ बनेगा, मतलब उसके गुण बदल जाएँगे, ठीक है। और जो जल से बर्फ बनेगा, यानी कि ऐसा परिवर्तन जिसमें न, कोई नया पदार्थ नहीं बनता है और नए गुणधर्म नहीं आते हैं उसमें, ठीक है। जैसे जल से बर्फ बना उसका काम भी पानी की तरह ही है, लेकिन, लेकिन जो लोहे पर जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, ठीक है। इतना सा लिखिएगा आप, ये उत्तर इतना सा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है आपका, विलयन को सांद्रता बताने वाली कोई दो विधि बताइए। तो दो विधि, एक तो देखिए विलयन के द्रव्यमान प्रतिशत की और एक है विलयन के आयतन प्रतिशत की। दोनों के फॉर्मूले लिखना है बस, उसके अलावा कुछ नहीं करना है। देखिए विलयन पदार्थ का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान इंटू हंड्रेड, और यहाँ पर विलेय पदार्थ का द्रव्यमान बटा विलयन का आयतन। ये दोनों स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ज़्यादा टाइम बर्बाद आपका नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर सात है, ठीक है। ये पेपर के ही क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, सारे के नोट्स तैयार कर लिए गए हैं। ये देखिए उपधातु क्या है, इसकी किसी एक उपधातु का नाम बताइए। देखिए उपधातु किसे कहते हैं? वे तत्व जो धातु और अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करते हैं, किन्हें कहेंगे उपधातु? कि जो धातु और अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करेंगे उन्हें उपधातु कहते हैं। यदि कोई अंत उदाहरण इसके पूछा आपसे तो सिलिकॉन लिखिएगा, जर्मेनियम लिखिएगा और बोरॉन, तीन उदाहरण है उपधातु के। तो देखिए उपधातु क्या है वास्तव में, कि वे तत्व, ऐसे तत्व जो धातु और अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करेंगे, इन्हें बताएँगे, उन्हें हम क्या कहेंगे, उपधातु, ठीक है। उदाहरण यहाँ पर लिखा हुआ है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है और बोरॉन है। चलिए इसके बाद में अगला प्रश्न है, आप किस प्रकार पुष्टि करेंगे कि दिया हुआ रंगहीन द्रव शुद्ध जल है, यानी कि जिसमें रंगहीन रंग ना हो उसे कहते हैं रंगहीन, तो ऐसा द्रव शुद्ध जल है, आप इस तरह की किस तरह से पुष्टि करेंगे।
इसकी पुष्टि के लिए हम इसके क्वथनांक की जांच करेंगे। किसकी जांच करेंगे? क्वथनांक की। शुद्ध जल का जो क्वथनांक होता है वो होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। क्या होता है? दो सौ तिहत्तर केल्विन। सामान्य वायुमंडलीय दाब, ठीक है, पर यहां उबलता है, जबकि जो लवण होता है, लवण मिला हुआ जल, ठीक है, जबकि लवण मिला हुआ जल तीन सौ तिहत्तर कैलोरी से उच्च ताप पर उबलता है। यानी कि कुल मिलाकर बात है कि यदि शुद्ध जल होगा ये तो ये दो सौ तिहत्तर केल्विन पर ही उबलना शुरू कर देगा, और यदि यहाँ अशुद्ध रहेगा तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर भी नहीं उबलेगा, उबलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। चलिए इसके अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। समान होगी लेकिन इनका द्रव्यमान भिन्न भिन्न होता है, वो समस्थानिक कहलाते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए प्रोटियम है, ड्यूटीरियम है और ट्राइटियम है। लेकिन यहाँ पर हमारा जो प्रश्न है वो है समस्थानिकों के उपयोग। सिंपल है बहुत ही। एक तो कैंसर के उपचार में, ध्यान दीजिए, कैंसर के उपचार में, घेंघा रोग के उपचार में, ठीक है, और परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में। तीन उपयोग है, दो उपयोग पूछ रहा है लेकिन तीन बता रहे हैं। कैंसर के उपचार में, घेंघा रोग के उपचार में और परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में, ठीक है। अब देखिए आगे क्या लिखा है, कैंसर के उपचार में तो है, पर किसका उपचार में, सॉरी किसका उपयोग, कोबाल्ट के समस्थानिकों को उपयोग किया जाता है। जो कैंसर के उपचार में हम प्रयोग में लाएंगे वो कौन है, कौन सा समस्थानिक है, वो है कोबाल्ट का समस्थानिक। घेंघा रोग के उपचार में हम कौन से समस्थानिक का उपयोग करेंगे, तो वो है आयोडीन का समस्थानिक। तो घेंघा रोग के उपचार में आयोडीन के समस्थानिकों का उपयोग किया जाता है। यूरेनियम के एक समस्थानिक का उपयोग परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में किया जाता है, ठीक है। तो ये तीन इसके यहाँ पर मैंने उपयोग बता दिए, दो उपयोग पूछता है वैसे, ठीक है, लेकिन तीन लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। प्रश्न है आपका, तीन कक्षाओं वाले बोर के परमाणु मॉडल का चित्र आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका चित्र आप यहाँ से बना लीजिएगा, देखिए ये इस तरह से, ठीक है, पूरा चित्र यहाँ पर दिया गया। ये परमाणु का नाभिक है, ये जो पहली कक्षा है वो के है, दूसरी एल है, तीसरी एम है, अंदर से जो पहली वाली है, ठीक है, पहला गोल घेरा, चार तीन लाइन के गोल घेरा, एक नाभिक है बस। तो पहली के, दूसरा एल कोष है, तीसरा एम कोष है, और नाम ना, परमाणु संख्या यदि बात करें इनकी नंबर की तो वन टू थ्री, ठीक है। तो ये इसका प्रश्न का उत्तर आपका चित्र यहाँ से आप कवर कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। परमाणु के अगला प्रश्न इसी के अथवा का, परमाणु के अवपरमाणुक कणों का नाम बताइए। तो इसके परमाणु के अवपरमाणुक कण कौन कौन से? एक तो इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है। अब देखते हैं पौधों में वाष्पोत्सर्जन के कार्यों का उल्लेख करना है। ठीक है, तो यदि यहाँ प्रश्न इस तरह से भी आ जाए कि वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया क्यों जरूरी है, यानी कि वाष्पोत्सर्जन से पौधों में क्या-क्या लाभ है, तो वो जो लाभ है वही इसके कार्य कहलाएंगे। ध्यान से समझिए, पौधों में वाष्पोत्सर्जन यानी कि जो पानी है वो वाष्प के रूप में उड़ेगा। ठीक है, तो वहां क्यों होता है? एक तो है पादप, पादप का मतलब होता है पेड़ पौधे, पेड़ पौधों में रसारोहण में मदद करना, ठीक है, यानी उसकी तरक्की करने में मदद करेगा। ठीक है, और तापक्रम को अधिक होने से बचाना। तापक्रम मतलब कई बार कई पौधों में तापक्रम यानी कि ज़्यादा उनमें ठंडई बोलते हैं हम, ठंड का वातावरण उनमें ज़्यादा होता है या गर्मी का वातावरण ज़्यादा होता है, तो जो तापक्रम होता है पौधों का एक नियमन, आ, उसका जो सेल्सियस तापमान होता है वो एक नियमन तरीके से यानी कि नियमित बोल सकते हैं हम उसको, नॉर्मल, नॉर्मल टेम्परेचर को बनाए रखने में मदद करेगा। तो इसको बोलते हैं हम टेम्परेचर को नॉर्मल या बनाए रखता है, अर्थात तापक्रम को अधिक होने से बचाए रखता है। तीसरा है जल का नियमन करना, मतलब पौधे में यदि कम पानी हुआ, ध्यान समझिए, कम पानी हुआ तो भी पौधा तरक्की नहीं करेगा, ना ही पौधे में अधिक पानी होगा तो भी पौधा तरक्की नहीं करेगा। यानी कि पौधा जो है हमारा पेड़ पौधा कब तंदुरुस्त रहेगा, जब उसको तरीके से और सही तरीके से पानी मिले, जितनी जरूरत है उतना ही मिले। तो यहाँ पर देखिए जल का नियमन करने का कार्य भी वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया द्वारा होगा। अधिक जल होगा पौधों की जड़ों में तो वो अधिक वाष्पोत्सर्जन होगा, कम वाष्पोत्सर्जन कब होगा, जब जड़ों में कम पानी होगा। सिंपल सी बात है, तो टेम्परेचर को नॉर्मल करेगा। तीन पॉइंट लिख दीजिएगा आप कि पादप में रसारोहण में मदद करना, तापक्रम को अधिक होने से बचाना, जल का नियमन करना। ठीक है, इतनी चीज क्लियर है। अगला जो क्वेश्चन है वो है, देखिए पौधों के ऊतक मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? उनका।